अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। स्टूडेंट्स, हम कंडीशनल सेंटेंसेस स्टार्ट कर चुके हैं। आ, पहले लेक्चर में हमने कंडीशनल सेंटेंसेस का इंट्रोडक्शन किया था और दूसरे लेक्चर में हमने types of conditional sentences start किए थे और ज़ीरो कंडीशनल सेंटेंसेस हमने पहले लेक्चर में यानी सेकंड लेक्चर में डिस्कस किए थे। आज टाइप्स ऑफ कंडीशनल सेंटेंसेस का दूसरा लेक्चर है जिसमें हम फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंसेस पढ़ेंगे। अगर आप लोगों ने कंडीशनल सेंटेंसेस के पहले दो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो पहले उसको देखिए, उसके बाद इस लेक्चर पे आइए। तो फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंसेस हम कहाँ इस्तेमाल करते हैं? इसको हम प्रोबेबल एक्शंस के लिए इस्तेमाल करते हैं। प्रोबेबल एक्शंस का मतलब ये है कि इन किस्म के सेंटेंसेस में उस सिचुएशन की बात होगी जिसके सत्तर फ़ीसद चांसेस हो कि वो काम हो जाए और तीस परसेंट जो है उसके न होने के चांसेस होंगे। जो ज़ीरो कंडीशनल सेंटेंसेस थे उनमें हम उन सिचुएशंस की बात कर रहे थे जिसकी हंड्रेड परसेंट पॉसिबिलिटी हो, लेकिन फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंसेस में हम उन सिचुएशंस की बात कर रहे हैं जिनके सत्तर फीसद चांसेस हो कि वो काम हो जाए और तीस फीसद न होने के चांसेस भी हो। For example, if I see him I will inform him. तो देखिए, हमने कहा था कि कंडीशनल सेंटेंसेस में इफ़ या व्हेन आएगा, तो इफ़ तो आया है। उसके बाद इसके दो पार्ट्स हैं। ये कॉमा से पहले का पार्ट कॉज कहलाता है और कॉमा के बाद का जो पार्ट है इसको इफ़ेक्ट कहते हैं। तो इस जुमले का अगर हम तर्जमा करें तो इसका मतलब ये है कि अगर मैंने उसको देखा तो मैं उसको इन्फॉर्म करूँगा। अब यह चांस है कि अगर आपने उसको देखा, हो सकता है कि उस वक़्त आपसे वो बात बोल गई हो और आप उसे इन्फॉर्म न कर सकें, या या आपने उसको देखा लेकिन उस वक़्त कोई और शख्स था जिसकी वजह से आप वो उससे इन्फॉर्म नहीं कर सकते, ठीक है, या कोई और बात आप और उनके दरमियान चली गई जिसकी वजह से आपने उसको इन्फॉर्म नहीं किया। तो यहाँ इस जुमले में अगर हम देखें तो उसको इन्फॉर्म करने के चांसेस जो है वो सत्तर फ़ीसद है और तीस परसेंट चांसेस है कि वो आप उसको इन्फॉर्म भी ना कर सकें, ठीक है। तो अब देखिए, अब इन कंडीशनल सेंटेंसेस को हम किस तरह बनाएंगे, यानी इसका स्ट्रक्चर किस तरह होगा। तो स्टार्ट में इफ़ या व्हेन लगाएंगे, और कॉज में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को इस्तेमाल करेंगे। कॉज में किस चीज़ को इस्तेमाल करेंगे? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को इस्तेमाल करेंगे। और इफ़ेक्ट में will, shall, may, can, going to, will, shall, may, can, going to ये इस्तेमाल करेंगे। और इसके साथ वर्ब का पहला फॉर्म यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, ठीक है। ठीक है, अगर हम यहाँ देखें तो ये will, shall, may, can, going to ये सारे मॉडल वर्ब्स हैं और मॉडल वर्ब्स के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इस्तेमाल होती है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ जो फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंसेस हैं इसके कुछ मिसालें हैं। देखिए, when I receive call, when I receive call, I say अस्सलाम वालेकुम, I will say अस्सलाम वालेकुम, I would say अस्सलाम वालेकुम, I might say अस्सलाम वालेकुम। तो यहाँ देखें ये फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंस है, कॉज दिया गया है, इफेक्ट हम सेलेक्ट करेंगे। अब देखें यहाँ ये कॉज जो है इसके स्टार्ट में व्हेन आया है और उसके बाद ये कॉज जो है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है, यानी first form of the verb और इसके साथ एस या एस का इजाफा और उसके बाद कॉमा लगाई हुई है। तो इफ़ेक्ट हम देखेंगे। अब इफ़ेक्ट में हमने कहा है कि इफ़ेक्ट में क्या लगाएंगे, will, shall, may, can, going to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ देखें इसमें तो ये चीज़ें नहीं है। I will say अस्सलाम वालेकुम ये ठीक है, वुड है, माइट है, जो कि ये चीज़ ये यहाँ पर नहीं है, ठीक है। तो I will say अस्सलाम वालेकुम ये ठीक है। उसके बाद second example, when she reaches home, यहाँ पर कॉज दिया गया है, इफेक्ट हम सेलेक्ट करेंगे और ये पेर फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंस है, तो कॉज दिया गया है और कॉज में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस भी इस्तेमाल हुई है, कॉज के बाद कॉमा भी है। अब यह देखिए she goes to her room directly, ये तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हुआ। She may go to her room directly, she would go to her room directly, she would have gone her room directly. तो यहाँ मे गो जो है ये सही है, क्योंकि हमने कहा था कि इफ़ेक्ट में क्या लगाएंगे, इफ़ेक्ट में may, shall, will, might, going to, may, तो यहाँ मे है और first form of the verb भी है, तो ये ऑप्शन ठीक है। उसके बाद देखें He will clean the board he will clean the board यहाँ इफ़ेक्ट दिया गया है। देखें कॉज और इफ़ेक्ट के दरमियान डिफरेंस ये है कि कॉज में व्हेन या इफ़ होगा और इफ़ेक्ट में व्हेन या इफ़ नहीं होगा, ठीक है? तो यहाँ देखें he will clean the board ठीक है? तो यहाँ इफ़ेक्ट दिया गया है और इफ़ेक्ट में विल भी लगाया हुआ है और साथ साथ first form of the verb भी है। तो इसका मतलब ये है कि ये फ़र्स्ट कंडीशनल सेंटेंस है। चूँकि फ़र्स्ट कंडीशनल सेंटेंस में first form of the verb भी होगा, का इफ़ेक्ट में इफ़ेक्ट में first form of the verb भी होगा और साथ साथ will, shall, might, may, going to वगैरह ये भी होगा, ठीक है? तो यहाँ इफ़ेक्ट दिया गया है, हम काज मालूम करेंगे। तो देखिए when the teacher enters into the class, देखिए काज में हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमाल करेंगे। When the teacher enters into the class, when the teacher will enter into the class, when the teacher would enter into the class, when the teacher could enter into the class. तो यह चूँकि हमने कहा है कि काज में हम क्या लगाएंगे, काज में हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमाल करेंगे। तो यह when the teacher enters into the class जो है ये ठीक ऑप्शन है और इसको हम यहाँ कॉज में लगाएंगे। यहाँ लास्ट एग्जाम्पल जो है, I am going to buy new books, ठीक है, I am going to buy new books, यहाँ पर इफ़ेक्ट दिया गया है और इफ़ेक्ट में हमने पढ़ा है कि first form of the verb होगा और उससे पहले गोइंग टू, मे या विल या शेल वगैरह जो है वो भी होगा। तो ये फर्स्ट कंडीशनल सेंटेंस है क्योंकि इसमें क्या है, इसके जो इफ़ेक्ट है उसमें first form of the verb भी है और साथ साथ गोइंग टू भी लगा हुआ है। तो हमसे कॉज मांगा गया है तो हम करेक्ट ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट करेंगे। तो चूंकि कॉज में फर्स्ट फॉर्म ना प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस इस्तेमाल होती है तो यहाँ देखिए when I go to market, when I went to market, when I will go to market, when I would go to market. तो चूंकि हमने कहा है कि कॉज में first first form of the verb और उसके साथ एस या ई एस का इजाफा, मतलब यह है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, तो यहाँ when I go to market ये ऑप्शन ठीक है चूँकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही है।